नमस्कार दोस्तों, मैं गुलशन सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं SSC MAKER में। कैसे हैं आप सभी लोग? कैसा गया आज का पेपर? आज का पेपर तो आपका इजी था। आज का पेपर जहां तक मुझे पता है, आज का पेपर आपका इजी था। तो कैसा गया आज का पेपर आप सभी लोगों का? एमटीएस का कल आने वाला है, सत्रह तारीख को आने वाला है। एमटीएस का फॉर्म कल आएगा, कल सुबह से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। तो चलिए आज का सेशन मैं स्टार्ट करता हूं। आप सभी लोग उससे पहले एक बार इस सेशन को लाइक कर दीजिए और एक बार इस क्लास को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए पहला प्रश्न लेते हैं। काफी इजी पेपर था आपका आज, आराम से बच्चे अठारह उन्नीस तक क्वेश्चंस कर पाए हैं, ठीक है। बाकी पैटर्न वही है, पैटर्न में कुछ चेंज नहीं आ रहा है, ठीक। पैटर्न में आपके बहुत ज्यादा बदलाव नहीं आ रहा है। जो आपके क्वेश्चन है लगातार उसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इस क्वेश्चन को जल्दी से करिए, इस क्वेश्चन को आप सभी लोग जल्दी से करिए। एक पेपर था वहां पे, चलिए 6 और 110 का आपसे यहाँ पे एलसीएम पूछा गया था। 6 और 110 का बहुत ही आराम से आप इसको निकाल सकते हैं। जल्दी से निकाल के बताइए इसका एलसीएम कितना होगा। 6 और 110 का आपको यहाँ पे एलसीएम निकालना है। 6 भी है, 110 भी है, आराम से निकाल सकते हैं। अगर आप दो से काटेंगे, दो से तीन बार में कटेगा, दो से ये आपका यहाँ पे 55 बार में कटेगा, ठीक है। इसके बाद ये आगे कटता नहीं है, कटना नहीं है। क्या हो जाएगा, दो तिया छह और छह गुणे का आप यहाँ पे पचपन करेंगे तो पचपन गुणे का छह क्या हो जाएगा, पचपन छके आपका 330 यहाँ पे होने वाला है। तो इसका एलसीएम क्या हो जाएगा, एलसीएम आपका यहाँ पे 330 हो जाएगा। बिल्कुल सही है सबका आंसर। 660 कैसे होगा, 660 आपका गलत हो जाएगा। ध्यान से जो भी बच्चा ये 660 लिख रहा है ना, गलत है। चलिए इस क्वेश्चन को आप सभी लोग करेंगे, जल्दी से आप लोग करिए, ठीक है। देखिए कुछ क्वेश्चन लगातार पूछे जा रहे हैं, कुछ क्वेश्चन लगातार पूछे जा रहे हैं आपसे। एसआई सीआई हर शिफ्ट में आ रहा है, मेंसुरेशन के दो क्वेश्चन हर जगह आ रहे हैं। इसके साथ आपका तृतीय अनुपात, चतुर्थ अनुपात, इस तरह के क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं। तो ये सारी चीजें बिल्कुल रिवाइज करके आप लोग जाइएगा, ठीक है। टाइम एंड वर्क से एक क्वेश्चन आ रहा है, काम को पहले छोड़ने वाला, काम खत्म होने से पांच छह दिन पहले जो छोड़ देता है, उस तरह के क्वेश्चन लगातार पूछे जा रहे हैं। तो सारे क्वेश्चन आप लोग एक एक बार रिवाइज करके जरूर जाइएगा। इस क्वेश्चन को करिए। बारह हजार की राशि दस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज के दर पर कितने वर्षों में पंद्रह हजार नौ सौ बहत्तर रुपए हो जाएगी, आपको ये बताना है। तो जरा जल्दी से करेंगे आप सभी लोग इस क्वेश्चन को। पेपर बहुत इजी आ रहा था ना, बिल्कुल आज का पेपर थोड़ा सा इजी है, ठीक है। बच्चे अच्छे से आराम से सत्रह अठारह क्वेश्चन करके आए हैं, ठीक, तो इजी था। देखिए इस क्वेश्चन को आप लोग कैसे करेंगे, तो यहां पे क्या हुआ है, आपने बारह हजार रुपए रखा है और ये बढ़ के क्या हो गया है, ये बढ़ के आपका पंद्रह हजार नौ सौ बहत्तर रुपए हो गया है, ठीक।
यहां पे आपसे समय पूछा गया है, आपको मैंने सिखा रखा है। अगर ये देखिए चक्रवृद्धि ब्याज की बात है, सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले आप लोग इसको काटेंगे, जितना काट के छोटा कर सकते हैं काट लीजिए। अगर मैं इसको काटता हूं तो 12 से ये 1000 बार में कट जाएगा और 12 से अगर आप इसको काटेंगे तो ये 1331 बार में कट रहा है, ठीक है, 1331 बार में कट रहा है। यहां पे जो आपकी दर दी गई है ना, रेट आपका यहां पे 10% का है। 10% कहने का मतलब है ये आपका एक बट्टे का 10 हो जाएगा, यानी कि अगर आप 10 रुपए रखते हैं तो इस पर एक का ब्याज मिलेगा, ये बढ़ के 11 हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हम इसको 10 और 11 के फॉर्म में ला सकते हैं? बिल्कुल ला सकते हैं। आपको पता है कि ये आपका 10 का क्यूब है और ये आपका 11 का क्यूब है, ठीक, यानी कि क्यूब करने पे ये संख्या हो रही है। तो कहने का मतलब है आपका यहाँ पे समय कितना हो जाएगा, आपका जो यहाँ पे टाइम हो जाएगा, टाइम कितना हो जाएगा, टाइम आपका यहाँ पे तीन साल का हो जाएगा। तो कितने वर्षों का समय लगेगा आपको, यहाँ पे तीन वर्ष का समय लगेगा। बिल्कुल सही आ रहा है, सबका आंसर एकदम सही आ रहा है, बिल्कुल सही है, तीन वर्ष इसका सही जवाब होगा। चलिए आइए अगले क्वेश्चन को हम लोग करेंगे। इस क्वेश्चन को आप सभी लोग करिए जल्दी से। बिल्कुल सही है, तीन वर्ष सबका आंसर सही है। इस क्वेश्चन को जरा करिए तो यहां पे आपको बताना है ना, आयतन पर क्या फर्क पड़ेगा। क्या फर्क पड़ेगा कहने का सेंस है, आयतन दो गुना हो जाएगा, आयतन तीन गुना हो जाएगा, आयतन चार गुना हो जाएगा। इस तरह की चीज आपसे पूछी गई है कि अगर आप किसी शंकु के ऊंचाई को आधा कर देंगे व त्रिज्या को दो गुना कर देंगे, कर दिया जाए तो उसके आयतन पर क्या फर्क पड़ेगा, उसका आयतन कितना होगा आपको बताना है। क्या उसका आयतन दो गुना हो जाएगा, क्या उसका आयतन तीन गुना हो जाएगा या पांच गुना हो जाएगा, कितना होगा आपको ये बताना है, ठीक है। अब देखिए यहां पे कैसे हम लोग करेंगे। कहा गया है एक शंकु यानी कि कोन की बात है, ठीक है। कोन का ऊंचाई हम मान लेते हैं कि h है, इसकी हाइट h है, इसकी त्रिज्या को हम r मान के चलेंगे, ठीक है। अच्छा, तो इसका आयतन क्या हो जाएगा, आयतन का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। वॉल्यूम क्या होता है, एक बट्टे का तीन पाई आर स्क्वायर एच, क्या यही वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है? तो अब यहां पे देखिए तो एक बट्टे का तीन पाई आर स्क्वायर एच, आप त्रिज्या को आर मान रहे हैं और ऊंचाई को आप एच मान रहे हैं, तो इतना हो गया वॉल्यूम, ठीक है। अच्छा, अगर मैं यहां पे आपको कहूं कि इसके ऊंचाई को आधा कर दीजिए तो नया हाइट क्या हो जाता, नया हाइट आपका एच बट्टे का दो हो जाएगा। आप ऊंचाई को आधा कर रहे हैं, आप यहां पे त्रिज्या को दो गुना कर रहे हैं तो जो नया रेडियस हो जाएगा ये आपका टू are हो जाएगा।
वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, नया वॉल्यूम क्या हो जाएगा आपका, जो नया आयतन हो जाएगा ना, जो आपका वॉल्यूम आएगा नया वाला, ये कितना हो जाएगा, आप देखिए फॉर्मूला होता है एक बट्टे का तीन पाई आर का स्क्वायर, रेडियस को दो गुना कर दिया गया है, यानी कि अब आपको 2r का स्क्वायर करना होगा और गुणे में आपको h करना होगा, यानी कि h बट्टे का दो, क्योंकि ऊंचाई को आपने यहां पे आधा कर दिया है। ठीक, तो क्या बन गया, ये बना आपका एक बट्टे का तीन पाई दो का स्क्वायर यानी कि फोर आर स्क्वायर गुणे का h बट्टे का टू है, दो से काटेंगे दो बार में कट जाएगा, यानी आपका यहाँ पे दो गुणे का एक बट्टे का तीन पाई आर स्क्वायर एच आपका होने वाला है। पहले आपका आयतन क्या था, पहले आपका आयतन एक बट्टे का तीन पाई आर स्क्वायर एच था, अब कितना हो गया दो गुणे का एक बट्टे का तीन पाई आर स्क्वायर एच। तो क्या हुआ आपका यहां पे जो आयतन है ये आपका दो गुना हो चुका है। कितना हो गया, दो गुना हो चुका है। तो ऐसा ही आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक, कर सकते हैं, कोई दिक्कत है इसमें? दो गुना हो जाएगा, समझ में आ रहा है ना, दो गुना हो जाएगा। जो जो कहा गया है वो कर दीजिए और आप फॉर्मूले में डाल दीजिए, कितना हो जाएगा यहां पे आयतन आपका दो गुना हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को हम लोग करते हैं, चलिए इस क्वेश्चन को जल्दी से करिए। बिल्कुल सही आ रहा है, सबका आंसर एकदम सही आ रहा है। हाइट को अगर हम दो गुना करें और सॉरी हाइट को आधा कर दे, रेडियस को दो गुना कर दे, तो क्या फर्क पड़ रहा है, हमको पता चल रहा है कि इसका आयतन यहां पे दो गुना हो जा रहा है। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को करिए। बिल्कुल सही है सबका आंसर। पांच वस्तुओं को बेचने पर तीन वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। किसके बराबर? तीन वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। तो लाभ का प्रतिशत आपको ज्ञात करना है कि आखिर कितने प्रतिशत का लाभ हुआ है। जरा करिए तो चौंतीस, सात सौ इकतीस, साठ क्या आ रहा है ये सब आंसर आपका सही आंसर दीजिए। 66.66% ऐसा भी कुछ आ रहा है। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, आराम से हो जाएगा। जल्दी करिए आप सभी लोग इस सवाल को। 60 आ रहा है। देखिए यहां पे क्या कहा गया है, यहां पे बात हुई है प्रॉफिट की। प्रॉफिट कब होता है? जब आप जिस रेट पर खरीदे हैं उससे ज्यादा में बेच देंगे तो प्रॉफिट हो जाता है। प्रॉफिट बराबर क्या हो जाएगा? प्रॉफिट बराबर आपका एसपी माइनस का सीपी होगा। ठीक है, यानी कि सेलिंग प्राइस माइनस का सीपी यानी कि क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य माइनस का क्रय मूल्य होगा। क्वेश्चन में देखिए पांच वस्तु को आप बेचे हैं तो ये हो गया पांच वस्तु का विक्रय मूल्य माइनस में पांच वस्तु का क्रय मूल्य, ये किसके बराबर होगा? तो लाभ, कितना लाभ हो रहा है? तीन वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर लाभ हो रहा है। अच्छा, आप सबका आंसर 60% आ रहा है, श्योर हैं आप सभी लोग 60% ही आंसर आएगा?
चलिए इस क्वेश्चन को इधर करते हैं, कितना हो जाएगा, पांच एसपी बराबर क्या हो जाएगा, ये आपका आठ सीपी हो जाएगा। ठीक, तो एसपी बट्टे का सीपी बराबर क्या हो जाएगा, एसपी बट्टे का सीपी बराबर आठ बट्टे का पांच होने वाला है। कितना हो जाएगा, एसपी बट्टे सीपी बराबर आठ बट्टे का पांच हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए पांच की चीज आठ में बेच रहे हैं तो प्रॉफिट कितने का हुआ, लाभ तीन का होगा। लाभ किस पे होता है, तो कभी भी लाभ जो हमारा होता है क्रय मूल्य पे होता है। आंसर चेंज होने लगा, लाभ कभी भी क्रय मूल्य पे होगा यानी पांच पे होगा, तो प्रॉफिट कितना हो जाएगा, पांच से कटेगा बीस बार में, यानी कि बीस या साठ प्रतिशत का आपका यहाँ पे प्रॉफिट होने वाला है। कितना लाभ होने वाला है, साठ प्रतिशत का आपका यहाँ पे लाभ होने वाला है। बिल्कुल सही है। चालीस कैसे आ रहा है, चालीस कैसे आ जाएगा भाई, आप सभी लोगों का, बहुत से लोग चालीस वाले हैं, चालीस कैसे आ रहा है? <coughs> चालीस प्रतिशत कैसे आ जाएगा, 66.66 तो कभी नहीं आएगा। ध्यान से, आसान सा क्वेश्चन है, इन सारे क्वेश्चन को तो आप आराम से कर सकते हैं, ज्यादा कंफ्यूजन नहीं, बिल्कुल बेसिक पे चलिए। आपको हम कहे हैं ना, बहुत ज्यादा इधर उधर के चक्कर में नहीं फंसना है, एकदम जो बेसिक जानते हैं उस बेसिक के आधार पे आप क्वेश्चन को सॉल्व करिए, आराम से सारे के सारे क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेंगे। चलिए आइए इस क्वेश्चन को हम लोग करेंगे, जरा इस क्वेश्चन को आप सभी लोग करिए तो बिल्कुल सही है, सबका आंसर एकदम सही है। चलिए इस क्वेश्चन को करिए, आप सभी लोग इस क्वेश्चन को करिए, कल पेपर है, बहुत अच्छा पेपर जाएगा आप सभी का। चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं, आइए जल्दी से करिए। सवाल कभी समझ में नहीं आया, एक बार बेसिक पढ़ के देखिए, उसके बाद ना समझ में आए तब बताइएगा, ठीक है। एक बार इसको पढ़ के देखिए, अगर ना समझ में आए तब बताइएगा। चलिए इस क्वेश्चन को करिए। थ्री के तीन क्वेश्चन आए, आपको रोज कह रहा हूं ना कि मेंसुरेशन से डेली क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो मेंसुरेशन के सारे फॉर्मूले याद होने चाहिए किसी भी हालत में, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को करिए। यदि रोहन जो है तीन घंटे में एक सौ बासठ किलोमीटर की दूरी तय करता है, अगर मैं आपसे कहूं कि इसकी चाल बता दीजिए तो आप कहेंगे सर चार बराबर होता है दूरी और बट्टे में आपका हो जाएगा समय। दूरी है एक सौ बासठ की और समय लग रहा है तीन घंटे में, तो चाल बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ बासठ बट्टे का तीन हो जाएगा, ठीक है। अच्छा ये हो गया चाल। अगर कहा जाए आपका चाल यहां पे देखेंगे तीन पच्चे पंद्रह, तीन चौके बारह, यानी कि चौवन किलोमीटर प्रति घंटे का है। अगर इस चाल से ये व्यक्ति पांच घंटे तक दौड़ता है तो कितनी दूरी चलेगा, तो गुणे में पांच करना होगा, पांच पंजे पच्चीस, चार पंजे बीस, यानी कि 270 किलोमीटर की दूरी ये चलने वाला है। कितनी दूरी चलेगा, तो इस चाल से ये 270 किलोमीटर की दूरी चलेगा, तो 270 आपका यहां पे सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन को हम लोग करेंगे। इस क्वेश्चन को आप सभी लोग करिए, इस क्वेश्चन को जरा करिए तो बिल्कुल सही है, सबका आंसर एकदम सही है। इस क्वेश्चन को करिए। चलिए, इस क्वेश्चन में कहा गया है यदि आयत, आयतन कहां से हो गया, आयत की लंबाई, आयत की लंबाई को 20% बढ़ा दिया जाए और चौड़ाई को 10% कम कर दिया जाए तो आपसे पूछा गया है क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी होगी। अगर वृद्धि होगा तो कितने प्रतिशत का होगा और अगर कमी होता है तो कमी कितने प्रतिशत का होगा, आपसे ये पूछा गया है। ठीक है, तो जल्दी से करिए, आप सभी लोग इस सवाल को जल्दी से करेंगे। आप सभी लोग क्लास को लाइक कर दीजिएगा। आपको बता दूं, डेली सुबह में 9 बजे मैं आपको पढ़ाता हूं, 9 बजे आपको मैथ्स पढ़ाता हूं। उसमें हम ये सारे क्वेश्चन करते हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी करते हैं। अच्छा, एमटीएस का एग्जाम होने वाला है, उसका भी क्वेश्चन करेंगे और साथ में सीआरपीएफ की भी क्लासेस आपकी स्टार्ट होने वाली हैं। तो डेली सुबह में 9 बजे आप सभी लोग क्लास को ज्वाइन किया करिए। अब देखिए, यहां पे लंबाई को 20% बढ़ाया गया है। आपको मैंने सिखा रखा है 20% का मतलब एक बट्टे का 5 होता है। ठीक, यानी अगर आपकी लंबाई 5 है तो 5 में 1 की वृद्धि हो जाएगी और ये बढ़ के आपका 6 हो जाएगा। ठीक, क्या हो गया, 5 में 1 का वृद्धि हुआ, ये बढ़ के 6 हो गया। अगर किसी को एक बट्टे का 5 या 5 6 ना समझ में आए तो बताइएगा। ठीक है, अच्छा, अगर चौड़ाई में आप 10% की कमी करते हैं, 10% का मतलब एक बट्टे का 10 होता है, यानी 10 पर 1 की कमी कर दी गई। अगर आपकी चौड़ाई 10 की थी तो आपने 1 की कमी कर दी, अब चौड़ाई आपका 9 का हो गया। यह है आपका लंबाई, यह है आपका चौड़ाई। ठीक, ये पहले की बात है, पहले क्या था और ये अब की बात है कि अब क्या है। ठीक, अच्छा, आपसे पूछा गया है क्षेत्रफल। क्षेत्रफल क्या होता है? क्षेत्रफल होता है आयत का लंबाई गुणे का चौड़ाई। ठीक, अगर यहां पे लंबाई गुणे का चौड़ाई करूंगा तो 50 हो जाएगा, यहां पे लंबाई गुणे का चौड़ाई करूंगा तो 6 नवा का 54 हो जाएगा। हो गया ना, यानी कि पहले एरिया आपका 50 था, अब एरिया आपका 54 है। तो यहां पे आप देखेंगे क्या हुआ, 50 से 54 हुआ, यानी कि 4 की वृद्धि हो गई। और किस पे हुई तो 50 पे हुई। तो आपसे प्रतिशत वृद्धि अगर पूछा जाए तो 50 दूने का 100 और 4 दूने का यानी कि 8% की आपकी यहां पे वृद्धि हुई है। क्या हुआ है, जो आपका सॉरी क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल में 8% की वृद्धि हुई है, यानी 8% प्रॉफिट नहीं पूछा गया है, प्रॉफिट नहीं पूछा गया है, वृद्धि पूछा गया है। बिल्कुल x plus y x plus y plus x y upon का 100 आप लोग लगा सकते हैं, बिल्कुल लगता है। ठीक है, लेकिन मैं इस मेथड को लगाता हूं क्योंकि हम लोग इससे अगर आयतन की भी बात कही जाती है ना तो आयतन वाला भी इससे हम लोग कर लेते हैं। ठीक है, देखिए 5 से 6 कैसे हुआ। अगर मान लीजिए आपकी लंबाई 100 थी, तो अगर 100 में मैं 20 प्रतिशत की वृद्धि कर दूं तो कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा। ठीक है, 20 से काटेंगे 5 बार में और 20 से काटेंगे 6 बार में कट जाएगा। तो इसी को हम लोग शॉर्टकट में कैसे करते हैं, एक बट्टे का 5 लिख लेते हैं और हम देखते हैं 5 पर 1 की वृद्धि, ठीक है, कमी होगी तो 5 पर 1 की कमी, ऐसे करके हम लोग इस क्वेश्चन को कर लेते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को जरा करिए तो बिल्कुल सही आ रहा है सबका आंसर। चलिए इस क्वेश्चन को करिए तो कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो इस समय एनालिसिस देखिए। एनालिसिस में ये देखिए किस चैप्टर से क्वेश्चंस आ रहे हैं, उन चैप्टर्स को, उन पर्टिकुलर टॉपिक्स को पढ़ के जाइए। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को आप सभी लोग करेंगे। इस क्वेश्चन को जल्दी से करिए। क्या कहा गया है, ए और बी का जो अनुपात है ये 2 और 7 का है तथा ए और बी का तृतीय अनुपात जो है ये 343 है, तो बी माइनस का ए का मान बताना है। चलिए इस क्वेश्चन को करिए, अनुपात से ही हम लोग बनाए हैं, जो वो बना रहे थे 5 से 6 वो रेशियो ही था। चलिए इस क्वेश्चन को करिए तो आप सभी लोग जल्दी से इस क्वेश्चन को करेंगे। अच्छा, इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, दो संख्याएं हैं, एक ए है एक बी है। अगर मान लीजिए ए मेरा 2x है और बी मेरा 7x है, ठीक है, तो इसका जो तृतीय अनुपात है यानी कि थर्ड प्रोपोर्शन इसका 343 है। देखिए तीन संख्याएं हो गई, एक संख्या 2x हो गया, एक 7x हो गया और एक आपका 343 हो गया। ये क्या है, तृतीय अनुपात, यानी कि ये तीनों संख्याएं आपस में अनुपात में है। 84 कैसे आ रहा है, x का मान कितना आ रहा है, तीनों की तीनों संख्याएं आपकी यहां पे अनुपात में है, समानुपात में है। ठीक है, जब तीन संख्याएं अनुपात में होती हैं तो आपको मैंने बता रखा है, आपको पता भी होगा, रोज क्वेश्चन आ रहा है, रोज एनालिसिस में कर रहे हैं, बीच वाली संख्या का जब आप स्क्वायर करेंगे तो ये किसके बराबर हो जाएगा, ये अगल बगल के दो संख्याओं के गुणनफल के बराबर हो जाएगा, यानी 2x गुणे का 343 के बराबर हो जाएगा। ठीक, कितना हुआ, 7x square यानी कि उनचास एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, 2x गुणे का 343 हो जाएगा। ठीक, उनचास से 343 को काटेंगे सात बार में कट जाएगा, x से यहां पे एक x cut जाएगा तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, सात दूने का चौदह। X का मान कितना हो गया, x का मान आपका चौदह हो गया। आपसे b और a का अंतर पूछा गया है, b कितना है, b आपका 7x है, a कितना है 2x है, दोनों का अंतर क्या हो जाएगा, 5x हो जाएगा। X बराबर चौदह है तो 5x बराबर क्या हो जाएगा, चौदह गुणे का पांच यानी कि सत्तर आपका यहां पे सही जवाब आने वाला है। ठीक है, b minus का a बराबर क्या हो जाएगा, b minus ए बराबर सत्तर हो जाएगा। बिल्कुल सही आ रहा है सबका आंसर। ठीक है, देखिए ये जो अंठानवे माइनस का अट्ठाईस कर रहे हैं ना, इसकी क्या जरूरत है, आप सभी लोग यहीं पे सीधे माइनस कर लीजिए, सात में से दो पांच और पांच गुणे चौदह यानी कि सत्तर। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को करिए। एसएनपी पे क्या करते हैं, मतलब चलिए इस क्वेश्चन को करिए। हिंदी और इंग्लिश में से एक करना होता है, बिल्कुल जो आप पढ़ के गए हैं, जो आप पढ़ के गए हैं, या तो हिंदी पढ़ के गए हैं तो हिंदी करिए, इंग्लिश पढ़ के गए हैं तो इंग्लिश करिए। हिंदी और इंग्लिश में से आपको कोई एक करना होता है। चलिए इस क्वेश्चन को करिए आप सभी लोग जल्दी से। कितने बच्चों का आज पेपर था ये भी बता दीजिएगा। इस क्वेश्चन को करिए तो आप सभी लोग इस क्वेश्चन को करिए। क्या कहा गया है, दो वस्तुओं को प्रत्येक को पांच सौ पैंतालीस, पांच सौ पैंतालीस रुपए में बेचने पर एक पर 20% का लाभ और दूसरे पर 20% की हानि होती है। कुल लाभ या हानि का प्रतिशत क्या होगा आपको यहां पे बताना है। ये प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन है। इसका सबसे पहले आपको केस समझना होगा कौन सा केस है। तो देखिए ये केस है आपका विक्रय मूल्य यहां पे बराबर है, क्या है, एसपी यहां पे सेम है या फिर कहेंगे एसपी यहां पे इक्वल है। अच्छा यहां पे क्या हो रहा है, एक जगह आपका प्रॉफिट हो रहा है और एक केस में आपका लॉस हो रहा है, और प्रॉफिट और लॉस दोनों बराबर है। प्रॉफिट जितना हो रहा है उतना ही आपका लॉस भी हो रहा है। तो यहां पे हम लोग क्या करते हैं, आपको अगर ये चीज पता हो, ये आपको रूल पता हो, तो इस रूल में आपको पता है अगर 20% का लाभ हुआ और 20% का हानि भी हो रहा है तो यहां पे ओवरऑल जो होता है हमेशा लॉस होता है। ओवरऑल जो होगा पूरे ट्रांजैक्शन में आपका हमेशा लॉस होने वाला है। लॉस कितने का होगा, तो लॉस आपको एक्स स्क्वायर बट्टे का 100% का लॉस होता है। एक्स यानी कि ये आपका मान जो है एक्स है, एक्स की जगह पे 20 रखेंगे तो 20 का स्क्वायर बट्टे का आपको यहाँ पे 100 करना होगा। 20 का स्क्वायर यहाँ पे 400 हो जाएगा, 400 बट्टे का 100 यानी कि आपको यहाँ पे 4% का लॉस होने वाला है। क्या होने वाला है, यहाँ पे आपका 4% का लॉस होगा। ठीक है, चलिए 4% का लॉस होगा। अगले क्वेश्चन को हम लोग करेंगे, इस क्वेश्चन को करिए, बिल्कुल सही है, 4% का लॉस। विक्रय मूल्य साहिल सिंह जो पढ़ाया गया था वही आया था सर, बहुत अच्छा था एग्जाम। चलिए बिल्कुल सही है, अच्छा एग्जाम गया, आप लोग सिलेक्शन लेके बहुत जल्द आइए। ठीक है, आपको वही पढ़ाया जाता है जो एग्जाम में आता है। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को जरा करिए, तो आप सभी लोग इस क्वेश्चन को करेंगे, इस क्वेश्चन को जल्दी से करिए। बिल्कुल सही है, सबका आंसर एकदम सही है, 4% इसका सही जवाब होगा, 4% लॉस होगा। ठीक है, ऐसे केस में हमेशा लॉस होता है और लॉस कितने का हुआ है तो 4% का। एक वस्तु को उसको उसके क्रय मूल्य से 45% अधिक पर अंकित किया जाता है, फिर 20% के छूट पर बेचा जाता है, तो लाभ का प्रतिशत आपको यहां पे ज्ञात करना है। चलिए इस क्वेश्चन को जरा करिए, तो आप सभी लोग इस क्वेश्चन को करिए। एएलपी और टेक्नीशियन का बैच जब फॉर्म आएगा तभी आएगा। ठीक है, फॉर्म कुछ आए, ऐसा कुछ नोटिफिकेशन आए कि कब आने वाला है, क्या है, उस हिसाब से आपका बैच लॉन्च होगा। आप सुबह में 9 बजे वाली मैथ्स की क्लास करिए, उसमें आपका एएलपी का पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। ठीक, एडवांस मैथ्स बचेगा उसको हम अलग से करा देंगे। चलिए जरा इस क्वेश्चन को करिए तो <clears throat> देखिए क्या हो रहा है। मान लीजिए कोई वस्तु आपकी सौ रुपए की है, ठीक है, आपकी कोई वस्तु सौ रुपए की है, आपने क्या किया है, आपने इसको 45% बढ़ाकर अंकित किया है, यानी कि 145 रुपए आपने इस पे अंकित कर दिया है। ठीक, अच्छा, इसके बाद आप 20% की छूट दे दे रहे हैं। अब 20% का छूट का मतलब क्या है, आप 80 बट्टे के 100 में बेच रहे हैं, तो इसका विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, चार बट्टे का पांच, पांच से काटेंगे पांच दूना दस, उनतीस चौके क्या हो जाएगा, तीन चौके बारह, एक सौ सोलह हो जाएगा। ठीक है, 116 हो गया, यानी कि 100 रुपए की वस्तु थी, आपने 116 में बेच दिया, तो आपने क्या बेचा, आपने 16 रुपए अधिक में बेचा, तो यहां पे आपका क्या हुआ, 16 का लाभ हुआ। क्या हुआ है, यहां पे आपको 16 रुपए का लाभ हुआ है। प्रतिशत की बात करेंगे तो यहां पे आपका 16% का प्रॉफिट हो जाएगा, क्योंकि आप यहां पे 100 पे परसेंटेज निकालेंगे तो 16 ही आएगा, आपका यहां पे 16% का प्रॉफिट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को करेंगे। इस क्वेश्चन को जरा आप सभी लोग करिए जल्दी से, इस क्वेश्चन को करिए तो इस क्वेश्चन को करिए। क्या कहा गया है इस सवाल में, एक बल्लेबाज छियानवे रन बनाता है जिसमें से बारह बारह चौके, ठीक है, बारह चौके और छह छक्के लगाता है। ठीक है, उसके द्वारा दौड़कर बनाए गए रन का प्रतिशत ज्ञात करना है। उसने जो दौड़ का दौड़ के जो रन बनाया है वो रन कितना प्रतिशत है आपको ये बताना है। चलिए जरा करिए तो आप सभी लोग इस सवाल को, सभी लोग क्लास को लाइक जरूर कर दीजिएगा। नए बच्चे इस चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जरूर जुड़ेंगे। ठीक है, जो भी बच्चा नया होगा चैनल को सब्सक्राइब करिए, चैनल से जुड़िए, डेली क्लास को करिए। ठीक है, डेली आप सुबह में 9 बजे क्लास को करिए, आपको मैं मैथ्स पढ़ाता हूं, कंप्लीट आपका सिलेबस उसमें मैं कवर कराऊंगा, चाहे आपका सीआरपीएफ होगा, एमटीएस होगा, अभी हमने जीडी के लिए भी पढ़ा है, आपने देखा है, बहुत ही अच्छे से सारे क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं। जो जो क्वेश्चन मैंने क्लास में कराए हैं वो सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को जरा करिए तो साढ़े बारह प्रतिशत आ रहा है। अच्छा देखिए टोटल उसने कितने रन बनाए, तो टोटल उसने छियानवे रन बनाए हैं। ठीक, अच्छा इसमें बारह चौके हैं, एक चौका यानी कि चार रन, तो बारह चौके का कितना रन, बारह चौके अड़तालीस रन। अच्छा छह छक्के लगा रखे हैं तो एक छक्का बराबर छह रन, तो छह छक्के बराबर छत्तीस रन हो जाएगा।
ठीक, आप इन दोनों को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, आठ प्लस छह बराबर चौदह का चार कैरी वन, चार तीन सात एक आठ, यानी कि चौरासी रन तो इसने बाउंड्री से बना लिए। ठीक है, चौरासी रन इसने बाउंड्री से बना लिए हैं। ठीक, टोटल कितना रन बनाया है, टोटल ये छियानवे बनाया है और छियानवे में से जो चौरासी रन है इसने बाउंड्री लगा के बनाया है, यानी कि भाग कर कितना रन बनाया है, तो भाग के इसने बारह रन बनाया है। ठीक है, अगर टोटल छियानवे रन है तो छियानवे में से बारह रन इसने भाग के बनाया है, तो बारह अठे छियानवे यानी कि एक बट्टे का आठ हो जाएगा। एक बट्टे का आठ का मतलब साढ़े बारह प्रतिशत होता है। ठीक है, एक बट्टे आठ का मतलब साढ़े बारह प्रतिशत होता है। डायरेक्ट जानते हैं तो डायरेक्ट साढ़े बारह, आठ, साढ़े बारह लिख दीजिए या फिर गुणे सौ करके काटते रहिए। ठीक है, चलिए तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, इस क्वेश्चन को करिए तो आप सभी लोग बिल्कुल सही है, साढ़े बारह प्रतिशत आपका यहां पे सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए आइए इस क्वेश्चन को करिए। बारह नहीं है, साढ़े बारह है। स्नैप भी में भी क्वेश्चन मतलब क्या है नहीं समझ में आ रहा है। एसएनपी में भी क्वेश्चन भेज सकते हैं क्या? ये एसएनपी क्या है एक बार समझाएंगे तो समझ में आएगा। चलिए इस क्वेश्चन को करिए। एक पुलिस, अच्छा ये पुलिस चोर वाला क्वेश्चन थर्ड शिफ्ट में आया है, ऐसा सेम क्वेश्चन मैंने एक दिन आपको क्लास में करा रखा है। ठीक है, अगर कोई बच्चा सुबह वाली क्लास करता होगा ना, सेम टू सेम सवाल मैंने आपको क्लास में कराया है। जरा करिए तो इस सवाल को करिए तो देखें कितने लोग इस क्वेश्चन को कर पाते हैं। देखिए क्या कहा गया है, एक पुलिस वाला यहां पे खड़ा है, एक चोर यहां पे खड़ा है। पुलिस वाले और चोर के बीच की जो दूरी है कितने की है, तो ये 250 मीटर की है। ठीक, अच्छा जब पुलिस वाला चोर को देखता है तो चोर भागना शुरू करता है। चोर इधर 10 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से भाग रहा है, अच्छा, और पुलिस वाला जो है इसके पीछे 11 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से भाग रहा है। ठीक, अब यहां पे क्या आएगा, यहां पे बात आएगी सापेक्ष चाल की। ठीक है, रिलेटिव स्पीड की बात आएगी। तो अगर हम रिलेटिव स्पीड की बात करेंगे तो दोनों एक ही दिशा में भाग रहे हैं तो इनके चाल आपस में माइनस हो जाएंगे। ठीक है, इनके चाल आपस में माइनस हो जाएंगे। ठीक है, तो आपस में माइनस होके कितना हो जाएगा, एक किलोमीटर प्रति घंटे का इनका रिलेटिव चाल हो जाएगा। ठीक, आप इसको मीटर पर सेकंड में बदलेंगे तो उसके लिए पांच बट्टे अट्ठारह से गुणा करना होगा, यानी कि पांच बट्टे अट्ठारह मीटर प्रति सेकंड इनका सापेक्ष चाल हो जाएगा। ये हो गया।
अच्छा, अब यहां पे क्या हुआ है, छह मिनट के बाद इनके बीच की दूरी बतानी है। तो अगर मैं कहूं कि छह मिनट में इनके बीच में ये लोग कितना दूरी भागेंगे, तो ये आपका मीटर पर सेकंड में है, तो समय आपको सेकंड में लेना होगा। छह मिनट यानी कि छह गुणे का साठ सेकंड, तो कितना हो जाएगा छह या अठारह और तीन बीस जा साठ, तो कितना हो जाएगा बीस पंजे सौ, यानी कि ये आपका हंड्रेड मीटर की दूरी ये लोग ट्रेवल करेंगे। कितनी दूरी ट्रेवल करेंगे, तो 100 मीटर की इनके बीच की दूरी कम होगी। तो इनके बीच में अगर 250 मीटर की दूरी है तो 6 मिनट में इनके बीच में 100 मीटर की दूरी कम होने वाली है, यानी 6 मिनट के बाद इनके बीच में 150 मीटर की दूरी बच जाएगी। ये क्वेश्चन आपको क्लास में करा रखे हैं, अगर आपने सुबह में किया होगा तो आराम से आप सभी लोग इस क्वेश्चन को कर पाए होंगे। गलत है, क्या गलत है नवनीत कुशवाहा, क्या गलत है? ग्यारह बारह का डिस्टेंस है, ग्यारह और बारह का चाल दे रखा था, चाल ग्यारह बारह का दिया था, कोई फर्क नहीं पड़ता है, उसमें भी सापेक्ष चाल एक का ही होगा, रिलेटिव स्पीड एक का ही आएगा, ग्यारह बारह हो पंद्रह सोलह हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, चलिए आइए इस क्वेश्चन को हम लोग करते हैं। क्या रॉन्ग है? एक बच्चा लिख रहा है रॉन्ग, रॉन्ग क्या है अगर बताएंगे तो मैं आपको यहां पे सही कराऊंगा। चलिए इस क्वेश्चन को करिए तो 10 केजी, चलिए इस क्वेश्चन को करिए, एक पांच बट्टे अठारह क्या है, कभी भी अगर चाल किलोमीटर प्रति घंटे में है उसको मीटर पर सेकंड में बदलना है तो पांच बट्टे अठारह से आपको गुणा करना होगा। ग्यारह बट्टे बारह का चाल दिया था, कोई दिक्कत नहीं है, ग्यारह बारह भी चाल होगा तो वो चाल आपका सेम क्वेश्चन है हूबहू। एक बच्चा लिख रहा है ग्यारह बारह का चाल था, कोई दिक्कत नहीं है, ग्यारह बारह भी होगा तो सापेक्ष चाल एक का ही होने वाला है। चलिए इस क्वेश्चन को करिए, एक गोले का व्यास दिया गया है, पाई में आंसर दीजिएगा, नहीं पाई में आंसर दीजिएगा, कितना पाई आ रहा है पाई में आंसर दीजिएगा, बाईस बट्टे सात को काटिएगा मत, पाई में आंसर दे दीजिए, पाई में आंसर दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, पाई में आंसर दीजिए, इतना पाई आंसर आ रहा है। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को करिए तो गलत कर दिए हैं, कहां पे गलती हुई है बताएंगे, गलत मेरा हुआ है या आपका हुआ है? पाई में आंसर दीजिए, पाई में आंसर दीजिए, 625 पाई दे दीजिए अगर 625 आ रहा है। हाँ 12 किलोमीटर प्रति घंटा था, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने गलत कर दिया है, क्या गलती हुई है एक बार बताएंगे?
देखिए इस क्वेश्चन में व्यास आपको 25 का दिया गया है, तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी? त्रिज्या 25 बट्टे का 2 सेंटीमीटर का हो जाएगा। आपसे यहाँ पे गोले का क्षेत्रफल पूछा गया है, गोले का क्षेत्रफल यानी कि सरफेस एरिया क्या हो जाएगा? सरफेस एरिया होता है फोर पाई आर स्क्वायर. अच्छा, आज मुझे लग रहा है गोले से प्रश्न मिला है और आपका शायद फर्स्ट शिफ्ट में, पहला शिफ्ट में आपसे अर्ध गोले का भी क्वेश्चन पूछा गया था। आपको बहुत दिन से बोल रहा हूं, बेलन, गोला, अर्ध गोला और इसके साथ घन घनाभ, और आप शंकु को देख के जाइए, सारे फॉर्मूले रट के जाइए, ठीक है। क्या हो जाएगा? फोर पाई आर स्क्वायर होता है, तो फोर पाई रेडियस कितना है? 25 बट्टे का दो, यानी कि 25 बट्टे का दो गुणे का 25 बट्टे का दो हो जाएगा। दो दुने का क्या हो जाएगा? चार हो जाएगा। 25 25 या 625, यानी कि 625 पाई आपका यहाँ पे आंसर आने वाला है। इसमें सरफेस एरिया क्या हो जाएगा? क्षेत्रफल कितना हो जाएगा? 625 पाई आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को आप सभी लोग करेंगे। अच्छा, यहाँ पे क्वेश्चन खत्म है, ठीक है। दो क्वेश्चन मेरे पास और है, मैं उसको तीन क्वेश्चन और है मेरे पास, मैं उसको कराता हूं। बेईमान दुकानदार से लगभग हर शिफ्ट में क्वेश्चन आ रहा है, बेईमान दुकानदार से हर शिफ्ट में क्वेश्चन आ रहा है। आपके फर्स्ट शिफ्ट में बेईमान दुकानदार से फर्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चन आया था कि 250 ग्राम की जगह 250 ग्राम की जगह आपको 200 ग्राम दे रहा है, ठीक है। 250 ग्राम की जगह 200 ग्राम दे रहा है, तो उसको बताइए प्रॉफिट कितना हो रहा है, प्रॉफिट कितने प्रतिशत का हो रहा है, प्रॉफिट का प्रतिशत आपको यहां पे ज्ञात करना है, ठीक है। सेम सवाल आपसे पूछा गया था, फोर्थ शिफ्ट में पूछा गया है कि आपको 1000 ग्राम की जगह अगर 800 ग्राम देता है, 1000 ग्राम की जगह अगर 800 ग्राम देता है तो आपका यहां पे प्रॉफिट का परसेंट पूछा गया था। तो ये दोनों क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, जरा एक बार करके बताइए तो दोनों का आंसर मुझे लग रहा है सेम आने वाला है, ठीक है। स्नैपचैट तो कोई यूज नहीं करता है, स्नैपचैट पे क्यों भेजना है, आपके पास डाउट सेक्शन है, आपका डाउट सेक्शन दिया गया है कोर्स में, उस डाउट सेक्शन पे भेज दीजिए, ठीक है। चलिए जरा इस क्वेश्चन को करिए तो। अब देखिए आपको मैंने सिखा रखा है कैसे लिखिएगा, सीपी इधर लिखिएगा, एसपी इधर लिखिएगा। आपसे पैसा लिया है 250 ग्राम का, लेकिन सामान दे दिया है 200 ग्राम, तो यहां पे देखेंगे 200 पर 50 का प्रॉफिट ले रहा है, तो प्रॉफिट का परसेंट क्या हो जाएगा, 50 चौके 100, यानी कि एक बट्टे का चार हो रहा है। एक बट्टे चार का मतलब ये आपका यहाँ पे 25% होने वाला है। कितना लाभ होगा, तो लाभ आपका 25% का होगा, ठीक। चलिए इस क्वेश्चन में क्या है, आपसे 1000 ग्राम का पैसा लिया है और सामान आपको मात्र 800 ग्राम ही दिया है, तो 1000 ग्राम का पैसा लिया है यानी 1000 रुपए के सामान को 800 रुपए में बेच दिया है, तो यहां पे प्रॉफिट क्या हुआ है, यहां पे भी सेम प्रॉफिट होगा, यहां पे भी 25% का ही प्रॉफिट होगा। तो दोनों जगह आपका जो आंसर होगा, दोनों जगह आपका आंसर यहां पे 25% होने वाला है। 20 नहीं आना चाहिए, 20 कैसे आ रहा है आप लोगों का, कहां से हैं ये 20 वाले बच्चे?
हम्म कैसे आ रहा है 20? आसान से क्वेश्चन आप लोग क्यों गलत करते हैं? आसान आसान से क्वेश्चन गलत करेंगे कैसे होगा? देखिए 60 बासठ क्वेश्चन अगर आप सही कर देते हैं, 60, 61, 62, ये क्वेश्चन अगर 60 क्वेश्चन सही करते हैं तो सिलेक्शन हो जाएगा, इतना ध्यान रखिएगा। आसान क्वेश्चन है, इस चक्कर में गलत मत करिएगा। आसान क्वेश्चन है, इस चक्कर में बहुत सी गलतियां होती हैं, ठीक है। बेईमान दुकानदार के क्वेश्चन आपसे लगातार पूछे जा रहे हैं। आपको यहाँ पे पहले शिफ्ट में पूछा गया है कि एक बेलन है, ठीक है, बेलन की त्रिज्या 7 सेंटीमीटर, बेलन की त्रिज्या 7 सेंटीमीटर और कुल सतह का क्षेत्रफल, कुल सतह का क्षेत्रफल आपका 1144 सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो आपसे यहां पे ऊंचाई पूछी गई थी, ठीक है। कुल सतह का क्षेत्रफल जो है 1144 सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो आपसे यहां पे क्या पूछा गया था, आपसे यहां पे पूछा गया था कि इसकी ऊंचाई बता दीजिए, इसकी ऊंचाई बता दीजिए बच्चों जल्दी से, इसकी ऊंचाई बता दीजिए। आप सभी लोग क्लास को लाइक जरूर कर दीजिएगा। जो भी बच्चा इस चैनल पे नवा नया होगा वो चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जरूर जुड़ेगा, ठीक है। चलिए जरा इस क्वेश्चन को आप सभी लोग करिए, तो इस क्वेश्चन को करिए। कहा गया है बेलन का आ, कुल सतह का क्षेत्रफल, आपको डेली कह रहे फॉर्मूला याद कर लीजिए। बेलन के कुल सतह का क्षेत्रफल होता है two pi R, R plus का एच, ये होता है। और ये क्वेश्चन के हिसाब से कहा गया है कि ग्यारह चौवालीस है, तो टू पाई का मतलब हो गया बारह बट्टे का सात, बाईस बट्टे का सात, रेडियस है आपका सात, यहाँ पे सात प्लस का एच करेंगे, ये बराबर आपका हो जाएगा ग्यारह सौ चौवालीस के, ठीक। सात से सात कटेगा, अगर आप यहाँ पे काटना चाहें तो ग्यारह दूने का बाईस, ग्यारह से काटे तो ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह चौक चौवालीस, दो दूना चार, चार से काटेंगे छब्बीस बार में कटेगा, तो सेवन प्लस एच बराबर आपका छब्बीस हो जाएगा। तो इसकी ऊंचाई जो आपकी हो जाएगी ये आपका 19 सेंटीमीटर की होने वाली है। ऊंचाई कितना हो जाएगा, तो ऊंचाई आपका यहाँ पे 19 सेंटीमीटर का हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब आपको बता दूं, जो भी बच्चे आप सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टीरियल या फिर एएसआई की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए SSC MAKER के ऐप पे चलाया गया है अभय बैच। इस अभय बैच की फी मात्र 250 रुपए है, ठीक है। तो जो बच्चे जीडी के फौजी बैच से जुड़े हैं उनको इससे जुड़ने की कोई जरूरत नहीं है, वो आप उससे काम चल जाएगा, ठीक है। इसके साथ मैं बता दूं, कल सुबह 9 बजे से मैं आपको सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टीरियल और इसके साथ आपको यूपी सॉरी एमटीएस, एसएससी एमटीएस और सीआरपीएफ के क्वेश्चंस में आपको सुबह में कराऊंगा, ठीक है। 4800 का 25% का 15, हाँ ये क्वेश्चन मेरे पास है, ठीक है, ये क्वेश्चन मेरे पास है। 4800 का 4800 का 25% का 15% का 10%, ऐसा कोई क्वेश्चन शायद आया हुआ था। ये क्वेश्चन मेरे पास एक जगह था, क्लियर नहीं था, ठीक है। एक लड़का यहां पे लिख रहा है, इस हिसाब से मैं करा रहा हूं। देखिए सीजीएल प्री मेंस का बैच आपका आरंभ बैच है, उससे जुड़ जाइए और सीजीएल का फॉर्म आएगा तो आपका उसका भी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक, अभी मैं आपको बता दूं, जीडी देखिए, जीडी का सिलेबस तो आपका सेम है, जीडी का सिलेबस आपका जो एमटीएस का सिलेबस है, सीआरपीएफ का सिलेबस है, सेम सिलेबस है जीडी का। जीडी में आसान क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, एमटीएस में ठीक से हम लोग एमटीएस का लेवल पकड़ के चलेंगे, सारी चीजें आपको एकदम लेवल में लेके चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगा। ठीक है, आप सभी को बता दूं कल आपके एमटीएस का फॉर्म आने वाला है, ठीक है, तो उसकी क्लासेस भी हम लोग चालू करने वाले हैं। तो सुबह में आप डेली क्लास को नौ बजे आप डेली क्लास से जुड़िए। ऐसा कोई क्वेश्चन था, ठीक, ऐसा कोई क्वेश्चन था, आराम से कर सकते हैं। 25 बट्टे का 100, 15 बट्टे का 100, 10 बट्टे का 100 करके आप इस क्वेश्चन को कर लीजिएगा। कितना आंसर आ रहा है मैं कर ही देता हूं। अड़तालीस सौ का 25 प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत को एक बट्टे चार लिखूंगा, पंद्रह प्रतिशत को तीन बट्टे का बीस लिखूंगा, दस प्रतिशत को एक बट्टे का दस लिखूंगा। पंद्रह बट्टे का सौ, पच्चीस बट्टे का सौ, दस बट्टे का सौ लिखेंगे, उसके बाद यही आने वाला है। ठीक, इन दो जीरो से मैं दो जीरो को काट दूंगा, चार दूना आठ छह के अड़तालीस हो जाएगा, तो छह तिया अठारह आपका यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, कितना हो जाएगा, अठारह आपका यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। आपको बता दूं, आप एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी जीडी का भी बैच मिल जाएगा। सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल 250 में, एसएससी एमटीएस का बैच आपको मात्र 299 में मिल जाएगा। इसके साथ आपका जो सीएचएसएल का बैच है, एसएससी सीएचएसएल 350 और एसएससी सीजीएल का बैच आपको 600 में मिल जाएगा। ठीक है, ये सारी बैचेस आपको SSC MAKER के ऐप पे मिलेंगी, जो कि आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा, या फिर आपके आ, कमेंट बॉक्स में ऊपर एक लिंक है, उससे आपका ऐप डाउनलोड हो जाएगा। ठीक, इसके साथ बता दूं, यूपी पुलिस कांस्टेबल का जो आपका बैच है ये आपको मात्र 399 में कंप्लीट बैच यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, सीआरपीएफ में कैसे, देखिए सेम आपका जीडी वाला आपका है, सारी चीजें सीआरपीएफ का। ठीक, तो चलिए, तो आज का सेशन, बेईमान दुकानदार आपको नहीं आता, पिंकू गुप्ता, बेईमान दुकानदार आपको तो मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है, उसको एक बार देख लीजिए, बेसिक देख के चले जाइए, आराम से कर लेंगे। चार साल में दो गुना होता है, बारह साल में कितना हो जाएगा, चार तिया बारह, दो तिया आठ गुना हो जाएगा। बेदर्दी सुनील, अच्छा चलिए, तो आज का सेशन यही खत्म करते हैं, मिलते हैं आपसे कल सुबह नौ बजे। ठीक है, सुबह में नौ बजे डेली आपकी क्लास चलती है, उस क्लास में मिलेंगे। आपको बता दें छह बजे आपकी करंट अफेयर की क्लास चलती है, नौ बजे आपकी मैथ्स की क्लास, ग्यारह बजे आपकी जीएस की क्लास चलती है और आपका दो बजे चलता है हिंदी का क्लास। ठीक है, चार बजे आपका चलेगा रीजनिंग की क्लास चलेगी। इसके साथ आपका पांच बजे हिंदी की क्लास चलती है सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टीरियल के लिए। ठीक है, और आपका चलेगा छह बजे हिंदी, छह बजे जीएस की क्लास चलेगी जो आपके अश्वनी सर कराएंगे सीआरपीएफ के लिए और साथ में एमटीएस के लिए। ठीक है, तो और रात को आठ बजे एक दिन अजय सर मैथ और रीजनिंग आपको डेली कराते हैं, तो इस बैच से, इस क्लास से आप लोग जरूर जुड़िएगा। ठीक, चलिए, तो इसका आज का सेशन यही खत्म करते हैं। हर एक अपडेट के लिए आपको SSC MAKER के टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना है।
SSC maker के टेलीग्राम चैनल पे आपको सारे अपडेट मिलते रहेंगे, ठीक। चलिए, तो आज का सेशन मैं यहीं पे खत्म करता हूं। आपसे हम लोग मिलते हैं कल सुबह 9 बजे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। क्लास को लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए।